सेकेंड ईयर स्टूडेंट बहुत सिंसियरिटी के साथ आप तैयार रहिए, क्योंकि अब आपकी एक्चुअल टेक्निकल जर्नी स्टार्ट होगी, जहां के मैक्सिमम सब्जेक्ट आपके आने वाले कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम लिखेंगे टेक्निकल से रिलेटेड तो काम के रहेंगे, है ना। तो यहां से आप थोड़ा सा सिंसियरिटी लेवल आपका बढ़ाएंगे और आपका जो थर्ड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर के जो सब्जेक्ट है उनको आप आइडेंटिफाई करिए कि इन सेमेस्टर में जो सब्जेक्ट है और इनमें जो कॉमन सब्जेक्ट है जो आपके GATE Exam में भी आता है, GATE का सिलेबस आप डाउनलोड करिए, रखिए अपने पास में, ठीक है। और आप देखिए कि इनमें से कौन से सब्जेक्ट आपको GATE के सिलेबस में है, उन पे आप सर्कल बना लीजिए और उन सब्जेक्ट्स को पता चले। एक एग्जांपल के तौर पे मैं लेता हूं क्योंकि अलग-अलग यूनिवर्सिटी का अलग-अलग सिलेबस होता है। थर्ड सेमेस्टर में मान लीजिए आउट ऑफ फाइव सब्जेक्ट आपके थ्री सब्जेक्ट काय में है, GATE में है, और यहां पर भी out of five subject three subject आपके काय में है, GATE में। किसी में दो भी हो सकते हैं, किसी में चार सब्जेक्ट भी हो सकते हैं ना, डिपेंडिंग कि हर एक यूनिवर्सिटी का थर्ड सेम और फोर्थ सेम का सेमेस्टर, अ, अ, सिलेबस अलग-अलग हो सकता है। तो आप देखिए यहां पर कि ये जो तीन सब्जेक्ट, तीन सब्जेक्ट, छह सब्जेक्ट आपके, आपके GATE के सिलेबस में है। अब उनको आपको रेडी करना, तैयार करना। जब आप थर्ड सेमेस्टर में हैं तब आप उन तीन सब्जेक्ट पे ज्यादा एक्स्ट्रा फोकस करेंगे और साथ में इंडिविजुअल सब्जेक्ट अवेलेबल है G-Centrick के प्लेटफॉर्म पे, वहां से लेके उन इंडिविजुअल सब्जेक्ट को आपको तैयार करते जाना है, ठीक है। और जब फोर्थ सेमेस्टर में आएंगे तो जो ये थी तीन सेमेस्टर, तीन सब्जेक्ट जो है आपके जो GATE के सिलेबस में कॉमन है उन पे ज्यादा एक्स्ट्रा फोकस करेंगे। सर बचे हुए को क्या पढ़े ही नहीं? नहीं नहीं, ऐसा जरूरी नहीं भाई, आपको इंजीनियरिंग पास करना भी तो जरूरी है। जो बचे हुए दो सब्जेक्ट है, आप जब ये तीन सब्जेक्ट का नॉलेज अच्छा ले लेंगे ना तो बचे हुए दो सब्जेक्ट को आपको लिखते आ जाएगा, उनको बहुत डिटेल वर्जन में पढ़ने की जरूरत नहीं है। पा-, हर, हर सब्जेक्ट में मेरे ख्याल से पांच यूनिट होती है, उसमें पांच में से दो तीन यूनिट, तीन यूनिट तैयार करके चले जाना कि पास हो जाए। आप इतना सारा लिख ही देंगे कि आप आराम से पास हो जाएंगे उसमें। जो आप, क्योंकि देखो थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर में आप कॉलेज भी रेगुलर जाते हो, तो जो बचे हुए दो सब्जेक्ट उनके जो प्रोफेसर रहे वहां पे कॉलेज में, उन प्रोफेसर को बहुत अच्छे से सुनना, क्योंकि भाई अटेंडेंस के लिए तो बैठना तो यूं भी पड़ता ही है, तो आप वहां पे उनके नोट्स वगैरह बहुत अच्छे से उसी टाइम पे रेडी कर लेना, ताकि सेमेस्टर एग्जाम में आप ज़्यादा इंगेज नहीं हो पाओगे और आप आराम से तीन तीन चार चार यूनिट पूरा आप सिलेबस नहीं भी करके जाओ उन दो बची हुई, अ, दो बचे हुए सब्जेक्ट का, तो आप आधे आधे भी करके चले गए तो आप अच्छे से पास हो जाओगे, क्योंकि बाकी तीन तो आपके स्ट्रांग रहेंगे, क्योंकि वो आपके GATE के सिलेबस में भी कॉमन है, आप बहुत एक्स्ट्रा तरीके से पढ़ोगे तो उसमें ज़्यादा नंबर लेके आ जाओगे, तो आपको हेल्प यहाँ पर भी हो जाएगी सेमेस्टर में भी, और आगे जब आपकी GATE की तैयारी रहेगी उसमें भी हेल्प होगी।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
अब देखिए इसी वजह से क्या होता है कि सेकेंड ईयर वाला स्टूडेंट इंडिविजुअल के साथ साथ फुल कोर्स ले सकता है, क्योंकि फुल कोर्स अगर वो वन ईयर वाला लेता है मान लीजिए, तो उसमें क्या होगा, छह सब्जेक्ट तो उसके कॉमन है ही है, तो छह सब्जेक्ट इंडिविजुअली लेगा वो, क्योंकि दोनों सेमेस्टर उसके कवर हो जाएँगे, तो उसको कॉस्टली पड़ जाएगा। उसके बजाय वो चाहे तो फुल कोर्स वन ईयर या चाहे तो वो सिक्स मंथ वाले में भी जा सकता है कि भाई सिक्स मंथ में भी ओवरऑल सब कुछ मिल जाता है उसको, तो वो भी जा सकता है ताकि दोनों काम हो जाए उसके, ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे, ठीक है। तो ये आपको थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर जो सेकेंड ईयर में स्टूडेंट है, प्लीज गाइज आप अपने जो सेमेस्टर के सब्जेक्ट है उनको बेहतर ढंग से, और देखिए साथ में इसको एकदम लोड लेके नहीं करना है, एंजॉय करके पढ़ना है आपको, क्योंकि कोई आपको सेकेंड ईयर पास करते से गेट का एग्जाम नहीं लिखना है, आपको थर्ड ईयर पास करते से ही लिखना है, थर्ड ईयर के बाद आप दे सकते हैं एग्जाम। तो सेकेंड ईयर में आप बहुत इंजॉय करके इन सब्जेक्ट के रेफरेंस बुक भी, लाइब्रेरी अगर आपके कॉलेज में हो तो उन बुक्स को भी आप खंगाल सकते हो। आपको अगर कोई बुक्स का नाम नहीं पता मुझसे पूछ लेना चैट बॉक्स पे कि सर इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए कौन सी बुक्स हो सकती है, सब गाइड करता हूं मैं आपसे, बिल्कुल चौबीस घंटे कनेक्टेड रहता हूं। G Centrick App के चैट बॉक्स पर आप कभी भी मैसेज डालोगे मेरा रिप्लाई आएगा ही आएगा। वो जो चैट बॉक्स है मेरा और पूरी टीम उससे कनेक्टेड होती है, जिसका जो भी रिप्लाई होता है वो वहां पर करता है आपको, ठीक है। तो आप बहुत अच्छे से एंजॉय करते हुए अपना engineering third semester fourth semester करिए, इंजीनियरिंग को भी समझिए, आपके कॉलेज को भी बहुत अच्छे से एंजॉय करिए, और साथ में जो इंपॉर्टेंट है हमें हमें लग रहा है कि भाई ये जो सब्जेक्ट है बाकी लोग पता चले ध्यान नहीं दे रहे हैं आपके दोस्त फ्रेंड सर्कल में, बट आप अपना किसी को बताओ मत कि मैं तैयारी कर रहा हूँ, मैं गेट की तैयारी कर रहा हूँ, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट की आदत होती है बढ़िया से कॉलेज में जब जाते हैं ना, तो इलेक्ट्रिकल वालों की बात करो तो पी एस भीमरा बिल्कुल लटका के हो जाएंगे, इतनी मोटी बुक, बस शो ऑफ कर रहे हैं कि हाँ भैया, उसके चार पेज भी ढंग से पढ़ते नहीं हो, सिर्फ शो ऑफ की दुनिया चलती है सेकेंड ईयर में। मैं गेट की तैयारी कर रहा हूं, मैं गेट की तैयारी कर रहा हूं। तो प्लीज अपना बिगुल मत बचाइएगा कॉलेज में कि आप गेट की तैयारी कर रहे हो, चुपके से अपना काम करते रहो, बिल्कुल साइलेंट होके अपना कोने में बैठ के अपना काम करते रहो, किसी को शो ऑफ मत करो कि आप तैयारी कर रहे हो, क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट की सेकेंड ईयर में क्या होता है, बिल्कुल हम तैयारी कर रहे हैं, हम तैयारी कर रहे हैं, तैयारी कर रहे थे, तो उनके ऊपर आसपास का प्रेशर इतना ज़्यादा हो जाता है, क्योंकि जैसे वो थर्ड ईयर में जाते हैं, हाँ भाई गेट की तैयारी कर रहे हो, फॉर्म भरा के नहीं, कौन सा सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, तो आसपास प्रेशर बहुत बन जाता है, उम्मीदें बहुत हो जाती है आपसे, क्योंकि आप सेकेंड ईयर से चिल्ला रहे हो मैं गेट की तैयारी कर रहा हूँ, मैं गेट की तैयारी कर रहा हूँ, तो भाई आपसे रिजल्ट की भी फिर उम्मीद होगी। तो ये बिल्कुल नहीं करना है आपको। सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट इस चीज़ का ध्यान रखें, अपना बिगुल नहीं, मियाँ मिट्ठू नहीं बनना है, अपनी तारीफ नहीं करना है, अपना शो ऑफ नहीं करना है। आप जो भी करिए अपने प्रति कर रहे हैं तो साइलेंट होके करिए। आपको पता है तीन तीन सब्जेक्ट ठीक है लिख लिया, गेट के हिसाब से उसको तैयार करना स्टार्ट कर दो। और आज के डेट में यार बहुत आसान है, हमारे टाइम पे जब हम इंजीनियरिंग में थे तो एन पी टी एल के लेक्चर खोजते थे, उनमें से भी किसी से गाइडेंस मिलता था कि भाई इनमें से क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं पढ़ना है, क्योंकि वहाँ तो समंदर है। तो आज की तारीख में आपके पास टेक्नोलॉजी है, बहुत अच्छे से कोर्सेज आपको डिजाइन करके दिए, आपको कुछ नहीं करना है, बस उनको फॉलो करना है, न्यूमेरिकल को फॉलो करना है, ठीक है। तो बस इतना ही है सेकेंड ईयर वालों के लिए, बाकी आप इंजॉय करिए अपना कॉलेज लाइफ, है ना। चलो।